हाँ तो डियर, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Smita study पे। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे श्वसन तथा दहन में अंतर। ठीक है, तो एग्जाम में जो है कई बार पूछा गया है जो श्वसन तथा दहन में जो है अंतर बताइए, तो हम सोचे जो आज आप लोगों के साथ इस टॉपिक पे बात किया जाए। तो यहाँ पे हम आपको श्वसन तथा दहन में अंतर बताएंगे। तो चलिए समझते हैं एकदम रापचिक स्टाइल में। ठीक है, देखिए अगर श्वसन एक क्या है, पहला अंतर लिखेंगे, ये तो आपका नॉर्मल बात है, ये आप लोग कर लीजिएगा। पहला अंतर लिखेंगे, श्वसन एक जैव रासायनिक क्रिया है। ठीक है, पहला अंतर, श्वसन एक जैव रासायनिक क्रिया है, लेकिन दहन क्या है, दहन जो है एक अजैविक क्रिया है। दहन क्या है, एक अजैविक क्रिया है। आप लोग वीडियो में बने रहेगा, हम यहाँ से जो है आपको ऑब्जेक्टिव निकाल के देंगे जो एग्जाम में पूछता है, तो इसलिए वीडियो को देखना जो है जरूरी है और थोड़ा जो है टाइम दीजिए, क्योंकि अगर देख लेते हैं तो नहीं 5 नंबर तो 2 नंबर आपका जरूर क्लियर हो जाएगा, जो नहीं तो सब्जेक्टिव में पूछे या फिर ऑब्जेक्टिव में पूछे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, श्वसन एक जैव रासायनिक क्रिया है, पहले का अंतर। इधर फिर से यह एक अजैविक क्रिया है, यानी कि दहन जो है अजैविक क्रिया है और श्वसन जो है जैव रासायनिक क्रिया है। ठीक है, चलिए अगला अंतर लेते हैं। करा इसमें पदार्थों का धीमी गति से ऑक्सीकरण होता है। ठीक है, यानी कि श्वसन में जो है पदार्थ का जो है धीमी गति से ऑक्सीकरण होता है, धीमी गति से। ठीक है, दहन में क्या होता है, दहन में जो है इसमें पदार्थ का तीव्र गति से ऑक्सीकरण होता है, लेकिन दहन में जो है तेज गति से, तीव्र गति से हो जाता है। ठीक है, ऑक्सीकरण। और अगला बात करते हैं, करा इस क्रिया में निकली ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित रहती है। ठीक है, यानी कि भैया मेरे श्वसन क्रिया के बाद, ठीक है, श्वसन क्रिया के बाद जो ऊर्जा निकलती है वो एटीपी के रूप में क्या हो जाती है, संचित हो जाती है। किसके रूप में, एटीपी के रूप में संचित हो जाती है। लेकिन इसमें क्या होता है, दहन में देख लेते हैं, करा इस क्रिया में ऊर्जा ताप एवं प्रकाश के रूप में निकलती है। दहन की क्रिया में जो ऊर्जा निकलती है वो ताप एवं प्रकाश के रूप में। बात को समझ रहे हैं ना, जब आप कोई चीज को जलाइएगा तो क्या होता है, जब हम कोई चीज को जलाते हैं तो उसमें से ताप निकलता है और उसके बाद क्या होता है, उष्मा निकलता है। यह ना होता है, दो को बात होता है ना, ताप निकलेगा उष्मा निकलता है ना, यानी कि प्रकाश जो है, जब मान लीजिए जब आप कोई चीज को जलाइएगा तो प्रकाश निकलेगा और उसमें से ताप निकलता है ना, इतना बात तो पता होगा। चलिए, तो यही बात है, जब हम कोई चीज को जलाते हैं दहन में क्या होता है, इस क्रिया में ताप एवं ऊर्जा, ऊर्जा के रूप में जो है क्या निकलता है, ताप और उसको क्या कहा जाता है, प्रकाश निकलता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। करा यह एक नियंत्रित क्रिया है तथा कम ताप पर होती है। अब देखिए ये जो है एक नियमित कह सकते हैं या फिर नियंत्रित क्रिया है, कौन, श्वसन। ठीक है, और इसमें जो है ज्यादा ताप की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन इसमें क्या होता है, ये अनियमित क्रिया है, ये उच्च तापक्रम पर होता है। कोई चीज जब जलता है इसका मतलब उच्च तापक्रम पे जल रहा है, ठीक है। और श्वसन की क्रिया में जो है उच्च तापक्रम की आवश्यकता नहीं पड़ती है, निम्न ताप पे हो जाता है। इसमें अब सांस हम जब लेते हैं तो इसमें कि ताप की आवश्यकता पड़ता है नहीं ना, तो यही बात है। चलिए आगे देखते हैं। इसमें ऊष्मा तथा प्रकाश की उत्पत्ति नहीं होती है, ठीक है। अब बात करेंगे ना, देखिए श्वसन क्रिया में ऊष्मा और प्रकाश की उत्पत्ति होता है, है? अब मान लीजिए जब हम सांस लिए तो इसमें से ऊष्मा निकला कि प्रकाश निकला है कि चारों तरफ इजोर हो जाएगा, बताइए। तो इसलिए जो है इसमें ऊष्मा और प्रकाश जो उत्पन्न नहीं होता है। लेकिन दहन में क्या होता है, दहन में जो है ऊष्मा तथा प्रकाश की उत्पत्ति होती है, ठीक है। ये था आपका श्वसन तथा दहन में अंतर जो आप समझे। अब यहाँ से ऑब्जेक्टिव देखिए, ऑब्जेक्टिव में क्या कहता है जब भैया बताओ श्वसन कैसी अभिक्रिया है, श्वसन कैसी अभिक्रिया है, तो ध्यान रखिएगा श्वसन जो है जैव रासायनिक अभिक्रिया है, अभिक्रिया है, अभिक्रिया बोले या फिर क्रिया बोले, तो ध्यान रखिएगा श्वसन जो है जैव रासायनिक अभिक्रिया है। और कहेगा जो dahan कैसी अभिक्रिया है बताओ, तो dahan जो है अजैविक क्रिया है। क्या है? अजैविक क्रिया, ठीक है। चलिए फिर से अगर मान लीजिए पूछेगा जो dahan कैसी क्रिया है तो अजैविक क्रिया है, श्वसन कैसी क्रिया है तो जैव रासायनिक क्रिया है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए उसके बाद जो यहाँ पे है कभी कभी क्वेश्चन पूछता है जो श्वसन क्रिया के दौरान निकली हुई ऊर्जा जो है किस रूप में जो है संचित रहती है, ऐसे पूछता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा है जो श्वसन क्रिया के दौरान जो है जो ऊर्जा निकलता है वो किस रूप में संचित रहती है, तो एटीपी के रूप में। किस रूप में? एटीपी के रूप में संचित रहती है। आप लोग एकदम ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे कहेगा जो यह एक नियंत्रित क्रिया तथा कम ताप पर होती है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है कभी कभी जो श्वसन के लिए उच्च ताप की आवश्यकता है या फिर निम्न ताप की, तो ध्यान रखिएगा श्वसन के लिए जो है निम्न ताप की आवश्यकता होती है, ठीक है, यानी कि नहीं के बराबर ताप लगता है। लेकिन दहन के लिए जो है उसके लिए जो ज्वलन ताप होता है उतना ताप तो जरूरी है, ठीक है। उसके बाद देखिए dahan जो है अनियमित क्रिया है और उच्च तापक्रम पर होती है, ये भी आपको एग्जाम में कभी कभी ऑब्जेक्टिव पूछता है, लेकिन ज्यादातर नहीं पूछता है, तो इसमें ध्यान नहीं देंगे। तो दो गो तीन गो ऑब्जेक्टिव जो है अब यहाँ पे आपको ऐसा पता है जो यहाँ से पूछ सकता है, और फालतू को तो हम फेंकेंगे नहीं यहाँ पे, तो इसलिए जो है आपको लग रहा होगा जो हम आप समझ गए होंगे, और नो डाउट कि आप लोग नहीं समझे होंगे, ठीक है। और एग्जाम में पूछे तो पूरा लिख के आइए, ऑब्जेक्टिव पूछे यहाँ से तो ऑब्जेक्टिव लिख के आइए, ठीक है। और इसी के साथ हम अपने वीडियो को जो है समाप्त करेंगे, और उसके बाद जो है कल जो है फिर हमारा वीडियो आएगा। आप लोग पहले जो है इस वीडियो को लगातार दुलार प्यार जो है दीजिए, और उसके बाद जो है फिर हम कल मिलते हैं। Thank you, जय हिंद, जय भारत।